अम्रित काल का ये पहला बजेट विक्सीट भारत के विराट संकल को पूरा करने के लिए एक मजबूत नीव का निर्मान करेगा ये बजेट वन्चीतों को वरियता देता है ये बजेट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाउं गरीब किसान मद्दिमवर सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं वित्नमंत्री निर्मला जी और उनकी टीम को इस अईतियासिक बजेट के लिए बढ़ाई देता है साथियों परंपरादत रूप से अपने हाथ से और जारों और टूल्स से कड़ी महनत कर कुछ न कुछ स्रुजन करने वाले करोड़ों विश्वकर्मा इस देश के निर्माता है लोहार, सुनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारिगार, मिस्ति अंगिनित लोगों की बहुत बढ़ी लंबी लिष्ट है इन सभी विश्वकर्माओं की महनत और सुजन को देश इस बजेट में पहली बाद अनेक पोट्साहन योजना लेकर के आया है ऐसे लोगों के लिए ट्रेनिंग, टेक्नलोजी, क्रेडिट और मार्केट सपोर्ट की व्यवस्ता की गई है पी-एम विश्वकर्मा काउशल सम्मान यानि पी-एम विकास करोडों विश्वकर्माओं के जीवन में बहुत बड़ा बढलाव लाएगा साथियों, शहरी महलाओं से लेकर गाउं में रहने वाईली महलाएं हो कारोवार, रोजगार में ब्रस्त महलाएं हो या गरकाम में ब्रस्त महलाएं हो उनके जीवन को आसान बनाने के लिए बीचे वर्षों में सरकार ने अनेक बीद कदम उठाएं हैं जल जीवन मीशन हो, जुला योजना हो, पियमावाद योजना हो ऐसे अनेक कदम इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा उसके साथ साथ महिलात सेल्फ एल्फ गुरूप एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र आज भारत में बहुत बड़ी जगा अपने हाप एकवायर कर चुका है उनको अगर थोड़ा सा बल मिल जाए तो मिरेकल कर सकते हैं और इसलिए विमेन सेल्फ एल्फ गुरूप उनके सर्वांगिन की विकास के लिए नई पहल इस बजेट में एक नया आयाम जोड़ेगी महिलाओं के लिए एक विशेस बचत योजना भी शुरू की जा रही है और जन्दन एकाउन के बाद ये विशेस बचत योजना सामान ने परिवार की गुरूइने मापाव बहनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है ये बजेट सहकारिता को ग्रामीन अर्थिववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर में दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना बनाई है स्टोरेज केपेसिटी बजेट में नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी एलाम हुआ है इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा किसानों पशुपालकों और मचारों को अपने उत्पाद की बहतर कीमत में लेगी साथ योग अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहरा ना है इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल अग्रिकल्चर इंट्रा सेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आए है आज दुनिया इंट्रनेशनल मिलेट येर मना रही है भारप में मिलेट्स के अनेक प्रकार है अनेक नाम है आज जब मिलेट्स गर-गर में पहुंच रहा है पुरी दुनिया में पप्लर हो रहा है तो उसका सरवादिक लाव भारत के छोटे किसानों के नसीब में है और इसलिए आवशक है नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए इसकी एक नई पहचान विशेश पहचान आवशक है इसलिए अब इस सुपर फूर को स्री अन्न की नई पहचान दी गई है उसके प्रोच्छान के लिए भी अनेक भी दियोजनाएं बनाए गई है श्री अन्न को दी गई प्राफिक्ता से देश के छोटे किसानों हमारे आदिवाजी भाईवें जो किसानी कर रहे हैं उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वाचियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा साथियों ये बजेट सस्टेनेबल फीचर के लिए ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनोमी, ग्रीन एनर्जी, ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पूर्व विस्तार देगा बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू इकोनोमी पर बहुत अधिक बल दिया है एस्पिरेशनल भारत, आज, रोड, रेल, मेट्रो, पॉर्ड, वोटरवेज, हर खेत्र में आधूनिक इंफ्रासेक्टर चाहता है नेक्स जनरेशन इंफ्रासेक्टर चाहिए दोहजार की चौदा की तुलना में इंफ्रासेक्टर में निवेश पर चार सो परसंड से जादा के वृद्धी के गई है इस बार इंफ्रासेक्टर पर दस लाग करोड रुप्ये का अबुत्परव इंवेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गति देगा ये निवेश युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर प्रदा करेगा एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए अवसर प्लब्द कराएगा इस बजेट में इस अब बिजनेस के साथ साथ हमारे उद्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढ़ाया गया है MSM के लिए दो लाग करोर रुप्य के अतिरित रर्ण की गारंटी की व्यवस्ता की गई है अब प्रिजम्टिव टेस्क की लीमिट बढ़ने से MSM को ग्रोग करने में मदद मिलेगी बड़ी कमपनियां द्वारा MSM को समय पर पेमेंट मिले इसके लिए नई व्यवस्ता बनाई लिए हैं साथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्यमवर्ग विकास हो या व्यवस्ता हो साहस हो या संकल पलेने का सामर्त हो जीवन के हर शेत्र में आज भारत का मद्यमवर्ग एक प्रभुगधारा बना हुआ है संब्रूत और विख्षित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमवर्ग एक बहुत बड़ी ताकत है जैसे भारत की युवा शक्ति ये भारत का विशे सामर्त है वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमवर्ग भी एक बहुत बड़ी शक्ति है मद्यमबर को ससकता बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अनेकों निर्णे लिए और Ease of Living को सुनिश्चित किया है हमने Tax Rate को कम किया है साथ ही Process को Simplified, Transparent और Fast किया है हमेशा मद्यमबर के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमबर कोट टैक्स में बड़ी राहत दी है इस सर्वस परची और विक्सित भार्ट के निर्मार को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बाद निर्मला जी और उनकी पुरी टीम को बहुत-बहुत बदाई देता हूँ और देश वाजियों को भी बहुत बदाई के साथ साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े 2047 में समुरुद्ध भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्द भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बहुत-बहुत दन्यवाद